गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स हम लोगों ने अभी तक पाठ दस वाक के कवित्री ललद्यद जी के बारे में पढ़ा। उनका जीवन परिचय, साहित्यिक विशेषताएँ, प्रमुख रचनाएँ, भाषा शैली और वाकों का सार के बारे में पढ़ा। अब हम लोग ये देखते हैं कि वाक को ललद्यद जी ने चार भागों में बांटा है। सबसे पहले हम उन चार भागों का वर्णन करेंगे, उसके बाद उनकी पंक्तियों को पढ़कर उनकी अर्थ के बारे में बताएँगे। तो आइए देखते हैं उन्होंने अपने चार वाक्यों के में आपको क्या बताया है। भक्ति काल की व्यापक जन चेतना और उसके अखिल भारतीय स्वरूप से परिचित कराने के उद्देश्य से यहाँ ललद्यद के चार वाक्यों का हिंदी अनुवाद प्रस्तुत किया जा रहा है। पहले वाक्य में ललद्यद ने ईश्वर प्राप्ति के लिए किए जाने वाले अपने प्रयासों की व्यर्थता की चर्चा की है। दूसरे में आडंबरों का विरोध करते हुए यह कहा है कि अंतःकरण से समभावी होने पर ही मनुष्य की चेतना व्यापक हो सकती है। दूसरे शब्दों में इस माया जाल में कम से कम लिप्त होना चाहिए। तीसरे वाक्य में कवित्री के आत्मालोचन की अभिव्यक्ति की है। वे अनुभव करती हैं कि भवसागर से पार जाने के लिए सदकर्म ही सहायता होते हैं। भेदभाव का विरोध और ईश्वर की सर्वव्यापकता का बोध चौथे वाक्य में है। ललद्यद ने आत्मज्ञान को ही सच्चा ज्ञान माना है। जैसा कि अब आप लोगों ने देखा कि चार वाक्यों में ललद्यद जी ने आपको क्या बताया है। अब हम आपको पंक्ति के एक एक पंक्तियों को बारे में अच्छे से समझाते हैं। आप इसे अपनी कॉपी में नोट करते जाइएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो हम लोग बाद में उसके डिस्कस करते हैं। इसका पहला वाक्य है, रस्सी कच्चे धागे की खो खींच रही मैं नाव, जाने कब सुन मेरी पुकार, करे देव भव सागर पार। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे। जी में उठती रह रह हुक, घर जाने की चाह है मेरे। यहाँ पर सबसे पहले कवित्री ने रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, यहाँ पर रस्सी जो मनुष्य के लिए प्रयोग किया गया है। मनुष्य अपनी जीवन नौका को रस्सी के माध्यम से कैसे इस संसारिक मोह माया के जाल से खींचता रहता है।
जाने कब सुन मेरी पुकार, करे देव भव सागर पार। और इस संसारिक मोह माया में हम जब तक जीते रहते हैं और अपने ईश्वर से प्रार्थना करते रहते हैं कि मेरी पुकार सुनकर मेरे भव सागर यानी इस संसार से मुझे पार उतारने की कृपा करें, यानी ईश्वर अपने शरण में लेने का कृपा करे। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे। यहाँ पर पानी टपके कच्चे सकोरे, जैसा कि बच्चों हम लोगों ने अब देखा है कि जब कोई कच्चे मिट्टी के बर्तन होते हैं और उसमें पानी भरते हैं तो उसमें से पानी टपकने लगता है, यानी जब मिट्टी कच्ची होती है और पानी डालने से वो धीरे धीरे रिसता है और रिसने के बाद उसमें से पानी टपकने लगता है। इसी तरह मनुष्य जब तक अपने सत्कर्मों के साथ साथ आगे नहीं बढ़ता है तब तक उसके सारे प्रयास व्यर्थ होते रहते हैं। जी में उठती रह रह हुक घर जाने की चाह है मेरे। और वह इस संसारिक मोह माया में कार्य करते हुए आगे चलता तो रहता है, लेकिन उसे ईश्वर की शरण में जाने की भी चाह होती है। आइए इसका हम अनुवाद अच्छे से देखते हैं। मनुष्य का जीवन कच्ची मिट्टी के घड़े के समान है। जैसे कच्चे सकोरे पानी के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में प्रयोग में लाए जाने वाले मिट्टी का एक बर्तन में पानी नहीं रुकता, वैसे ही कवित्री ने जीवन को माना है। बिना ईश्वर प्रेम की अग्नि भी अग्नि में तपे मनुष्य का जीवन खंडित है, यानी अधूरा है। भक्त कवियों के यहाँ सबसे बड़ी सिद्धि भवसागर अर्थात सांसारिक मोह माया से मुक्ति पा जाने में बताई गई है। इस संदर्भ में यहाँ कवित्री अपने को कच्चे धागे की रस्सी बताकर ईश्वर से यह आस लगाए है कि कभी न कभी उसकी पुकार को सुनकर वह परमात्मा उसे शांति और मुक्ति प्रदान करेगा। जीवन के साधन रूपी कच्चे धागे से इस संसार रूपी भवसागर में तैरती हुई मनुष्य की जीवन नौका को डूबने से बचाने के लिए एक कुशल माझी की ज़रूरत है। कवित्री को यह अखंड विश्वास है कि वह परमात्मा ही उसकी यह ज़रूरत पूरी करने में समर्थ है। मनुष्य का मन स्वभावतः स्वभाव से ही शंकालु होता है, इसलिए कवित्री कहती है कि मुझे घर अर्थात ईश्वर की शरण में जाना है। अतः मेरे मन में वहाँ अति शीघ्र जाने की इच्छा होती है। यहाँ कवित्री हाँ अपने लिए भी और हम मनुष्यों के लिए इस संसारिक मोह माया को छोड़कर ईश्वर की शरण में जाने के लिए बताया है। यानी जब तक हम लोग इस संसार में अपने संसारिक मोह माया में रहकर संसारिक जीवन को व्यतीत करते हैं, तब तक हमें ईश्वर की प्राप्ति नहीं होती है। जब हम अपने सत्कर्मों के साथ साथ ईश्वर की प्राप्ति के लिए प्रार्थना करते हैं, कार्य करते हैं, तभी हमें ईश्वर की प्राप्ति होती है। तो कहने का तात्पर्य है बच्चों की हमें ऐसे कार्य करना चाहिए जिससे हमें अंत में मोक्ष की प्राप्ति हो सके और हमारे कर्मों में, हमारे कर्मों के लिए अच्छे सद्कर्म, सत्कर्मों का प्रयोग किया जा सके। और मनुष्य जो है अपने सांसारिक मोह में फंसकर अपने लोभ के लिए कार्य करता रहता है, अपने यश प्राप्ति के लिए कार्य करता है, लेकिन उसे अपने मोक्ष की प्राप्ति के लिए कार्य करना भूल जाता है। तो इसलिए बच्चों हमें अपने सांसारिक जीवन के साथ साथ ईश्वर प्राप्ति के लिए भी कार्य करते रहना चाहिए और सभी के साथ अच्छे व्यवहार करना चाहिए, किसी के साथ बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए, लोगों की मदद करते रहना चाहिए, इससे भी हमें ईश्वर की प्राप्ति होती है। आइए देखते हैं यहाँ पर इसकी काव्य क्या है। यहाँ कवित्री ने ईश्वर प्रेम को पाने की अपनी आतुरता व्यक्त की है, उनके आशावादी दृष्टिकोण को प्रस्तुत किया है। कश्मीरी भाषा का अनुवादित रूप है। वाक काव्य शैली को अपनाया गया है। भवसागर पार में अनुप्रास अलंकार है। रह रह में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। यहाँ पर क्वेश्चन देते हैं, देख आप लोग नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन है आपका, रस्सी यहाँ किसके लिए प्रयुक्त है और कैसी है? यानी यहाँ रस्सी किसके लिए प्रयोग किया जा रहा है और वह रस्सी कैसी है? आंसर आप लोग कर लेंगे कि नहीं करेंगे ये मुझे नहीं समझ में आता है, क्योंकि हम लोग जूम क्लास में ये चीज़ें डिस्कस करेंगे। वैसे मैं एक बार आपको आंसर बता दे रहे हैं, नोट करना हो तो नोट कर लीजिएगा। यहाँ रस्सी मनुष्य के लिए प्रयोग हुए हैं। मनुष्य एक कच्चे धागे के समान है और यह भवसागर है जिसमें तैरती हुई मनुष्य की जीवन नौका को डूबने से बचाने के लिए माझी की ज़रूरत है। माझी यानी नाविक, यानी नाव को चलाने वाला नाविक होता है और हमारे जीवन को चलाने वाला ईश्वर होता है। यानी जैसे नाव को खींचते हुए एक किनारे ले जाना नाविक का काम होता है, उसी तरह ईश्वर को मनुष्य का जीवन शुरू से लेकर अंत तक ले जाना ईश्वर का ही कार्य होता है। क्वेश्चन नंबर टू, कवित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास व्यर्थ क्यों हो रहे हैं?
मनुष्य के जीवन कच्चे सकोरे की तरह होता है। जैसे उसमें पानी भरो तो वह टूट जाता है, लेकिन जब उसे आग में पकाया जाए तो वह नहीं टूटता। वैसे ही कवित्री ने मनुष्य के जीवन को माना है। बिना भगवान की प्रेम भक्ति से तपे मनुष्य का जीवन अधूरा है। यानी जब मनुष्य का जीवन एक मिट्टी कच्चे सकोरे की तरह होता है। मिट्टी का कच्चे सकोरे यानी मिट्टी का एक बर्तन होता है। जैसे कि उसमें जब आप पानी डालिए तो उसमें से वो टपकने लगता है, यानी वो गिरने लगता है। लेकिन जब उसी मिट्टी को अब आग में पका लीजिए और उसमें पानी भरिए, तब वह उसमें से पानी नहीं रिसता, यानी पानी नहीं गिरता। उसी तरह मनुष्य का जब तक हम अपने लक्ष्य की ओर नहीं जाते हैं, तब तक हमारे सारे कार्य व्यर्थ होते हैं। और जब मुझे सत्य की ज्ञान हो जाते हैं, ईश्वर प्राप्ति का ज्ञान होता है और हम सही सद, सही सत्कर्म करते हैं तो मुझे ईश्वर की प्राप्ति होती है। तो बेटा हम लोग इसके बारे में और दूसरे पैराग्राफ हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं और जो भी प्रॉब्लम हो आप लोग एक कॉपी में नोट कर लीजिए। जब भी हमारी जूम क्लास होगी तब हम आपसे डिस्कस करेंगे। Thank you.